सपा अध्यक्ष अखिलेश यादव ने एक बार फिर से निकाय चुनाव के लिए जो अनंतिम आरक्षण जारी हुआ था, हालाँकि मामला कोर्ट में, उसे लेकर भाजपा पर निशाना साधा है। हमारे साथ में अल्पसंख्यक कल्याण मंत्री Danish Azad Ansari जी हैं। दानिश जी, अखिलेश यादव कह रहे हैं कि मंत्रियों को, अधिकारियों को खुश करने के लिए इस तरह की गड़बड़ी की गई, इस तरह से आरक्षण लागू किया गया जल्दबाजी में।
देखिए, उत्तर प्रदेश आज कानून व्यवस्था के लिए जाना जाता है। उत्तर प्रदेश में कानून का पूरी संजीदगी से, गंभीरता से पालन होता है और आरक्षण की आरक्षण व्यवस्था में भी तमाम चीज़ों को ध्यान रखा गया, जो भी ध्यान रखने की बात थी। मामला भी कोर्ट में है, हम किसी को इस पर टिप्पणी नहीं करनी चाहिए। माननीय न्यायालय सभी पक्षों को सुन के जो भी उचित फैसला होगा उसके देगा। हमारी योगी सरकार पूरी सजगता सजगता से कानून व्यवस्था को चाक चौबंद की हुई है।
अखिलेश यादव कह रहे हैं कि भाजपा डर रही है कि कहीं हार ना जाए, इस वजह से इस तरह की चीजें भी हो रही हैं। वो कह रहे हैं कि मैनपुरी के चुनाव जो हैं उनका उन्होंने उदाहरण दिया, कहा मैनपुरी जो है वो, वो विकास का एक मॉडल है और इसीलिए वो लोग जीत गए सपा वहां पर।
देखिए, अखिलेश यादव जी को आजमगढ़ का उपचुनाव भी याद रखना चाहिए, रामपुर का लोकसभा उपचुनाव भी याद रखना चाहिए, जो लखीमपुर में गोला विधानसभा का उपचुनाव भी याद रखना चाहिए और अभी रामपुर का जो विधानसभा का उपचुनाव हुआ है उसको भी याद रखना चाहिए। उसको क्यों भूलते हैं? आज जनता समाजवादी पार्टी को नकार चुकी है, यही सत्य है। और जनता ने उत्तर प्रदेश की योगी मॉडल को अपनाया है, क्योंकि उत्तर प्रदेश की योगी सरकार ने जन जन के विकास को सुनिश्चित करते हुए हमारे उत्तर प्रदेश का आमजन तरक्की की तरफ आगे बढ़े, इन चीज़ों के लिए काम किया है। और अखिलेश यादव जिस जी जिस मैनपुरी की जीत की बात कर रहे हैं, ये समाजवादी पार्टी या अखिलेश यादव जी की जीत नहीं है। ये हम ने मुलायम सिंह यादव जी के प्रति वहाँ की जनता ने श्रद्धांजलि दी है और आम जनमानस में विश्वास है मोदी और योगी सरकार के प्रति। आम जनमानस में विश्वास है कि ये योगी सरकार विकास की तरफ उत्तर प्रदेश को आगे ले जा रही है। आम जनमानस ये जानता है कि यही जब समाजवादी पार्टी की सरकार थी और अखिलेश यादव जी जब मुख्यमंत्री थे तो उत्तर प्रदेश में भ्रष्टाचार का राज था, उत्तर प्रदेश में कानून व्यवस्था पटरी से उतर चुकी थी, उत्तर प्रदेश माफियाओं के द्वारा संचालित होता था। लेकिन आज 2017 के बाद से उत्तर प्रदेश की जो तस्वीर बदली है वो योगी सरकार ने बदली है। आज उत्तर प्रदेश कानून व्यवस्था के लिए पूरे देश में जाना जाता है। उत्तर प्रदेश की कानून व्यवस्था का जो है एक उदाहरण पूरे देश के अलग-अलग प्रदेशों में दिया जाता है और हम सबका साथ सबका विकास के नारे पे काम करते हुए अपने प्रदेश को तरक्की की तरफ आगे ले जा रहे हैं।
अखिलेश ने यह भी कहा कि जहां भाजपा के मेयर हैं वहां सबसे ज्यादा डेंगू के मामले आए। साफ जाहिर है कि भाजपा ने वहां पर काम नहीं किया नगर निगमों में और इसलिए भी डर है।
देखिए, अखिलेश यादव जी के ऐसे बयान पता नहीं कहाँ से सूझते हैं। आपको जिम्मेदारी के साथ कोई बयान देना चाहिए। और आज उत्तर प्रदेश की स्वास्थ्य व्यवस्थाओं के बारे में हमने लगातार बेहतर से बेहतर काम किया है। इसी कोरोना काल में उत्तर प्रदेश की व्यवस्थाओं को कितने अच्छे तरीके से योगी सरकार ने संभाला, ये सब जानते हैं। और अभी कोई भी बीमारी अगर आती है, उत्तर प्रदेश का स्वास्थ्य विभाग तुरंत उस पर क्विक एक्शन लेते हुए, योगी जी तुरंत माइन्यूट लेवल पर मॉनिटरिंग करते हुए एक एक चीज़ों की व्यवस्थाओं को बेहतर तरीके से सुनिश्चित करते हैं। ये है आज का उत्तर प्रदेश, जो स्वास्थ्य के लिए, शिक्षा के लिए, विकास के लिए, कानून व्यवस्था के लिए जाना जाता है। और अखिलेश यादव जी को ऐसे बयान देने के जनता की का ध्यान भटकाने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि जनता पूरी तरीके से सुरक्षित और स्वस्थ है उत्तर प्रदेश की योगी सरकार में।
एक सवाल, आज मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ दिल्ली गए, वहां पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से उनकी मुलाकात हुई। इसे लेके भी अखिलेश ने तंज किया। अखिलेश यादव ने ये कहा कि 2024 कहीं हार ना जाएं, इसे लेकर इन लोगों ने चर्चा की आपस में।
देखिए, 2024 का चुनाव परिणाम ये सब जानते हैं क्या रहेगा। वो चुनाव परिणाम दो वही रहेगा जो 2014 का रहा, 2017 का रहा, 2019 का रहा या 2022 का रहा, वही परिणाम 2024 का भी रहेगा। और वो क्यों रहेगा? क्योंकि हमने जनता के बीच में रह के जनता के विकास के लिए ईमानदारी से काम किया है। योगी और मोदी जी की डबल इंजन की सरकार ने दुगनी रफ्तार से उत्तर प्रदेश को तरक्की की तरफ आगे बढ़ाने का काम किया है। अच्छी शिक्षा, अच्छी व्यवस्था, कानून व्यवस्था, सबको रोजगार, नौजवानों का हाथ को सशक्त करना, ये डबल इंजन की सरकार ने किया है। और आने वाले लोकसभा चुनाव में भी आप देखिएगा कि जिन जिन सीटों को समाजवादी पार्टी अपना गढ़ मानती थी, उनके वो गढ़ पहले ही ध्वस्त हो चुके हैं, चाहे वो आजमगढ़ हो, चाहे रामपुर हो, कोई भी ऐसे विधानसभा या लोकसभा हो। और 24 में भी समाजवादी पार्टी को करारी तरीके से, बुरी तरीके से जनता हराकर यह स्पष्ट अब बता देगी कि अब ये जनता ये विकास चाहती है और डबल इंजन की सरकार यानी मोदी सरकार और योगी सरकार पे इस जनता को पूरा भरोसा है।
बहुत बहुत शुक्रिया बात करने के लिए। तो ये थे हमारे साथ में Danish Azad Ansari, जिन्होंने कहा कि 2024 के परिणाम की अगर बात करें तो जो नतीजे 2014 में, 2017 में, 2019 में, 2022 में देखने को मिले, वैसे ही 2024 में भी देखने को मिलेंगे। कैमरा सहयोगी जितेंद्र के साथ शैलेश अरोरा, ABP Ganga, लखनऊ।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।